हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास 10 का Chapter Probability एक्सरसाइज 15.1 का क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 हम लोग को क्या कर रहा है। A box contains 5 red marbles, 8 white marbles and 4 green marbles. One marble is taken out of the box at random. What is the probability that the marble taken out will be red? Question 1 में क्या है रेड, सेकंड में क्या वाइट और थर्ड में क्या not green. हम लोग का एक समझिए क्वेश्चन क्या कर रहा है। हम लोग का एक क्या है बॉक्स है जिसमें कितना 5 red marbles क्या है कंटेन है और 8 white marbles क्या है कंटेन है और 4 ग्रीन मार्बल क्या है कंटेन है, रखा हुआ है इसमें ना। अब इसको बोल रहा है इसमें से हम लोग एक रैंडम मतलब कि बॉक्स में बिना देखे हाथ डालते हैं और एक क्या करते हैं एक मार्बल निकाल लेते हैं रैंडमली, मतलब कि बिना देखे कौन सा निकल रहा हम लोग को पता नहीं है। तो हम लोग को ये बताया ना कि रेड आने की Probability कितनी, वाइट की कितनी है, वाइट की कितनी और ग्रीन के नहीं आने की Probability कितनी है हम लोग को फाइंड करना है। तो चलिए देखते हैं हम लोग इसको कैसे फाइंड करेंगे। सॉल्यूशन में सबसे पहले देख लेते हैं। सॉल्यूशन में सबसे पहले लिख लेंगे क्या, total number of marble, total number of marble क्या होगा, टोटल नंबर ऑफ मार्बल हम लोग का, चलिए देखते हैं कितना है। देखिए 5 red marbles है तो यहाँ लिखेंगे 5 प्लस 8 white marbles है प्लस क्या हो जाएगा 4 ग्रीन मार्बल्स है। अब इन सबको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, 8 में 4 जोड़ेंगे तो 12 होगा, 12 में 5 ऐड करेंगे तो कितना होगा 17 होगा। तो टोटल मार्बल कितना है हम लोग का, टोटल मार्बल 17 है। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं। फर्स्ट में हम लोग क्या निकालना है, red मार्बल की Probability निकालना है। तो नंबर ऑफ red मार्बल यहाँ पे लिखते हैं, number of red marble, number of red marbles हम लोग का कितना है 5 है। तो Probability ऑफ रेड मार्बल क्या हो जाएगा हम लोग का, पी ब्रैकेट में आर बस लिखते हैं ना, ब्रैकेट में आर बस लिख रहे Probability ऑफ रेड मार्बल। तो क्या हो जाएगा हम लोग का फॉर्मूला क्या है हम लोग का, नंबर ऑफ क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स ना, यही था हम लोग का formula, number of favourable outcomes upon में क्या था total number of outcomes, total number of outcomes, यही था हम लोग का फॉर्मूला, हम लोग ने यही पढ़ा है फॉर्मूला। अब देखिए हम लोग इसको कैसे करेंगे। देखिए तो हम लोग क्या आ जाएगा ये देखिए नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स मतलब कि नंबर ऑफ रेड मार्बल कितना हम लोग का 5 और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना, टोटल नंबर हम लोग का कितना था मार्बल टोटल 17, तो यहाँ क्या आ जाएगा 17। तो हम लोग का क्या हो जाएगा फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। सेकंड का देखते हैं, सेकंड में भी देखेंगे number of white marble, number of white marbles ना कितना हम लोग का 8 है। तो अब देखिए फिर इसमें देखिए Probability ऑफ white marbles क्या हो जाएगा हम लोग का, यही होता है फॉर्मूला। तो क्या हो जाएगा नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा क्योंकि 8 मार्बल्स है, और टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितना हो जाएगा 70। तो ये हम लोग का सेकंड का आंसर हो जाएगा। अब थर्ड में देखिए क्या पूछ रहा है, not green मतलब कि नहीं आने की Probability क्या होगी। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ग्रीन आने की Probability फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लेंगे थर्ड नंबर में क्या हो जाएगा हम लोग का number of marble, number of marbles. चलिए देखते हैं नंबर ऑफ marbles क्या हम लोग कितना हम लोग का अब 4 है ना, नंबर ऑफ मार्बल कितना है 4 है। अब देखिए यहाँ पे Probability ग्रीन का निकाल रहे हैं, नंबर ऑफ, यहाँ पे लिखते हैं number of green marble, number of green marble, तो यहाँ पे जी लिख देते हैं number of green marble, sorry number of green marble. यहाँ पे क्या होगा probability of G, probability of green marble ना हम लोग का ये है नंबर ऑफ ग्रीन मार्बल, ये क्या हो जाएगा probability of green marble equal क्या हो जाएगा हम लोग का, देखिए नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स कितना है हम लोग का 4 है और टोटल नंबर कितना है, टोटल नंबर आउटकम्स 17 है, तो आंसर क्या हो जाएगा हम लोग का 17। अभी का इसका आंसर नहीं आया हम लोग का, अभी इसका आंसर नहीं आया है। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं, हम लोग को किसका चाहिए, not green का ना, तो यहाँ पे लिख देंगे ये क्या हो जाएगा probability of green marbles plus probability of not green, इसके ऊपर बार लग जाता है और इन दोनों का सम किसके बराबर होता है 1 के बराबर होता है। अब इन दोनों का देखिए Probability ऑफ ग्रीन मार्बल हम लोग कितना दिया 4/17, 4/17 plus probability of not green कितना हम लोग का नहीं दिया है, इसी को निकालना है हम लोग को, इक्वल टू 1। यहाँ पे हो जाएगा probability of not green equal to 1। अब देखिए ये प्लस में इक्वल टू किधर जाएगा तो माइनस में 4/17। अब देखिए क्या हो जाएगा probability of not green equal to क्या हो जाएगा, एलसीएम ले लेंगे तो 17 क्या आ जाएगा 17 माइनस 4। अब इसको माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा 13/17 और यही हम लोग का क्या हो जाएगा not green आ जाएगा ना, not green, यही हम लोग का आंसर। हो सकता है किसी का बुक में पॉइंट में दिया तो आप इसको डिवाइड कर दीजिए सबको, आपका आ जाएगा पॉइंट में। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.